हेलो मित्र, कैसे हैं आप? आज फिर एक वीडियो के साथ मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। आज जो वीडियो है ये है ताम्र पाषाण काल का युग। इसके पहले आपने जो वीडियो देखा था वो पाषाण काल से संबंधित देखा, देखा था मित्र, ठीक है। तो आपने पाषाण काल का वीडियो तो देख ही लिया, ठीक है। और पाषाण काल के बाद जो नेक्स्ट वीडियो मैं लेकर आया हूँ ताम्र पाषाण काल का युग। लेकिन मित्र इसके पहले जो वीडियो होना चाहिए वो होना चाहिए sindhughati सभ्यता, बट इसका संबंध पाषाण से जुड़ा है, इसलिए मैं यहाँ पर इस वीडियो को लेकर आया हूँ जिसका संबंध पाषाण से जुड़ा हुआ है, ठीक है मित्र। तो इसके पहले आपने पाषाण काल का वीडियो आपने देखा होगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि वह वीडियो आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। यदि कोई कमेंट करना हो तो आप उसको कमेंट करिएगा, ठीक है मित्र। तो अगर आपको और उसमें तथ्य चाहिए तो बताइएगा, और उसमें तथ्य हम डालने का प्रयास करेंगे। लेकिन मेरा जो उद्देश्य ये है कि मैं उतना ही तथ्य इतिहास में रखूं जो, जो आपके एग्जाम की दृष्टि से सही हो मित्र, ठीक है। तो और ज़्यादातर मेरा जो फोकस होता है वो ये होता है कि आपके अंदर एक अवधारणात्मक रूप से इतिहास की समझ बनाना। तो आइए मित्र ताम्र पाषाण काल के बारे में हम प्रारंभ करते हैं। ताम्र पाषाण काल का मतलब ये होता है कि जिसमें यहाँ पे लिखा हुआ है मित्र ताम्र पाषाण काल। ताम्र पाषाण काल का मतलब कि ऐसे धातु या ऐसे बर्तन बनाए जाना या ऐसे औजार बनाए जाना जिसमें तांबा और पत्थर दोनों का उपयोग किया जाता हो, ठीक है मित्र। ऐसे औजार बनाए जाना जिसमें तांबा और पत्थर दोनों का उपयोग किया जाता हो, ऐसे युग को हम ताम्र पाषाण के युग के नाम से जानते हैं, ठीक है मित्र। और एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ कि जो ताम्र पाषाण काल का युग होता है, जो ताम्र पाषाण काल का युग होता है, इसको कांस्य सभ्यता के भी नाम से जाना जाता है और बहुत विद्वान इसको तुलना sindhughati सभ्यता से भी करते हैं, ठीक है मित्र। लेकिन ये है कि बहुत कुछ ऐसी विशेषताएं देखने को मिलती हैं कि जो विशेषताएं sindhughati सभ्यता में मिलती हैं वो कांस्य, वो ताम्र पाषाण काल के समय में नहीं मिलती है, वो ताम्र पाषाण काल के समय नहीं देखने को मिलती है, ठीक है मित्र। जैसे हम आपको बता देना चाहते हैं कि sindhughati सभ्यता में, sindhughati सभ्यता में ज़्यादातर लोग घरों में या बर्तनों में पत्थरों का प्रयोग नहीं करते थे, बट ताम्र पाषाण काल में पत्थरों का उपयोग बड़ी मात्रा में किया जा रहा था, एक चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि sindhughati सभ्यता में ज़्यादातर हम देख देखने को मिलते हैं कि वहाँ पर नगरीय सभ्यता थी, बट का ताम्र पाषाण काल के युग में अगर हम देखें या इनके समय देखें जो बस्तियां पाई गई हैं वो ज़्यादातर ग्रामीण अवस्था में देखने को मिलती है, न कि नगरीय सभ्यता के रूप में देखने को मिलती हैं। ठीक है मित्र, हाँ ये है कि sindhughati सभ्यता के समय बहुत जगह तांबा पाया गया है, तांबे के साक्ष्य मिले गए मिले हुए हैं। ठीक है मित्र, तो जहाँ पर संबंध ज़्यादातर तांबे वगैरह से है, ऐसे चीज़ों का यहाँ पर ताम्र पाषाण काल में हम देखेंगे। देखिए ये जो ताम्र पाषाण काल में है, यहाँ जो प्रश्न पूछा जाता है किस टाइप के प्रश्न पूछा जाता है। पहले ये चीज़ें पूछा जाता है कि ताम्र पाषाण संबंधित ताम्र पाषाण संबंधित कौन-कौन सी संस्कृतियां हैं और ये संस्कृतियों के संदर्भ में कौन-कौन से प्रमुख स्थल आते हैं और ये स्थल मुख्य रूप से भारत के किस राज्यों में मिलते हैं। मित्र यहाँ से यही प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन की स्थिति में प्रश्न होते हैं। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन की स्थिति में प्रश्न होते हैं। उसी चीज़ को हम यहाँ पर प्रस्तुत किए हैं, कम से कम चीज़ों को प्रस्तुत किए हैं जो आपके एग्जाम के व्यू से इम्पोर्टेंट होगा। तो आइए देखते हैं। देखिए ताम्र पाषाण काल की संस्कृति में हम यहाँ पे मुख्य रूप से आपके सामने मित्र चार संस्कृतियाँ रखे हैं जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। जैसे एक है आहड़ संस्कृति, दूसरा है कैथा संस्कृति, चौथा है मालवा संस्कृति और पांचवा है जारवे संस्कृति। तो एक बार हम इसको देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम चर्चा करते हैं। देखिए मित्र, आहड़ संस्कृति जो है ये आहड़ संस्कृति संस्कृति 2800 बीसी से लेकर 1500 बीसी संबंधित ऐतिहासिक घटनाओं को दर्शाती है। ये भारत के दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में मिलता है। ठीक है, दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में आहड़ संस्कृति है मित्र, और ये आपके राजस्थान में एक बनास नदी पड़ती है, उसी बनास नदी के किनारे ये आहड़ संस्कृति है दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में। यहाँ से जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं मित्र, वो काले एवं लाल मृदभांड, मृदभांड मतलब होता है मिट्टी का बर्तन, तो काले एवं लाल रंग के मिट्टी के मृदभांड मिले हुए हैं। यहाँ पर कच्ची ईंटों के मकान मिले हुए हैं। यहाँ पालतू पशु एवं जानवर वगैरह भी यहाँ पर मिलते थे, यानी ये मांग चलते हैं यहाँ पे कृषि वगैरह होती थी, इसकी एक प्रमुख विशेषता होती है। और काले और लाल मृद भांड मिलते हैं। देखिए मित्र, यहाँ पे काले और लाल मृद भांड जो मिलते थे बर्तनों पे, तो वहाँ पे ये ध्यान रखिएगा कि जो काला रंग होता था वो किनारे किनारे बर्तन के साइड में लगा होता था, बाकी जो शेष स्थान होता था वहाँ पे लाल कलर का उपयोग किया जाता था। इसका मतलब कि इस समय प्रिंट प्रिंटिंग का भी कार्य होता था, रंगों का भी उपयोग किया जाता था। ठीक है मित्र, तो आप आहड़ संस्कृति के बारे में ध्यान रखिएगा, ये कहाँ संस्कृति पड़ता है, ये यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। बार बार मैं ये चीज़ आपसे कह रहा हूँ कि जो संस्कृति जिस राज्य में पढ़ रहा है उसको जरूर याद कर लीजिएगा। ठीक है मित्र, इसके बाद आते हैं कायथा संस्कृति। कायथा संस्कृति जो है मित्र, इसके बारे में थोड़ा सुन लीजिए। जो कायथा है ये आपके बिहार में एक नदी है, काली सिंध नदी। वो काली सिंध नदी के किनारे ये एक कायथा शहर हो, वहीं पड़ता है, उसी के नाम पर कायथा संस्कृति पड़ा हुआ है। हालांकि ये शहर तो बिहार में पड़ता है, लेकिन इसका कायथा संस्कृति जो विस्तार है ये एक तरीके से मध्य प्रदेश और बिहार जैसे राज्यों में इसका पूरी तरीके से विस्तृत किया गया है। तो लेकिन ज़्यादातर कायथा संस्कृति कहाँ विस्तृत है, ये आपके दक्षिण पूर्व यानी कि एमपी वाले भाग में इसका विस्तार बहुत ज़्यादा है। ठीक है मित्र, लेकिन नामकरण जो पड़ा है वह बिहार में पड़ने वाली काली सिंध नदी के एक किनारे शहर था, उसी के आधार पर कायथा संस्कृति पड़ा हुआ है। ठीक है मित्र, अब एक चीज़ जान लेते हैं कि यहाँ पर एमपी में तीन स्थल हैं जहाँ से कायथा संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है। ये तीनों स्थल का नाम याद कर लीजिएगा, एरण, त्रिपुरी और उज्जैन, जो एमपी में पड़ता है। यहाँ पे कायथा संस्कृति संबंधित साक्ष्यों के बारे में जानकारी मिलती है। ठीक है मित्र, और एक चीज़ आप जान लिए जान लीजिएगा कि जितनी भी संस्कृतियाँ, यानी जितनी भी संस्कृतियाँ का मतलब ताम्र पाषाण काल में जितनी भी संस्कृति हो, यानी कि जो आहार संस्कृति है, कायथा संस्कृति है, मालवा संस्कृति है, जारवे संस्कृति हो, प्रभास संस्कृति हो, रंगपुर संस्कृति हो, ठीक है मित्र, इत्यादि विभिन्न प्रकार की संस्कृतियाँ पाई जाती हैं। उन संस्कृतियों में सबसे अमीर संस्कृति यानी सबसे डेवलपमेंट संस्कृति कौन थी, वो कायथा संस्कृति थी। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे विकसित संस्कृति कौन थी, तो वो कायथा संस्कृति थी। तो ये भी बात आपको समझ में आ गई होगी आ गई होगी मित्र। अगली जो संस्कृति के बारे में बात होती है वो कौन, मालवा संस्कृति के संदर्भ में हम बात कर लेते हैं मित्र। मालवा संस्कृति के संदर्भ में बात हम कर लेते हैं। मालवा का पठार आपने देखा होगा, ठीक है, तो ये एमपी वगैरह का ये भी क्षेत्र है जहाँ पर ये संस्कृति आपको देखने को मिलती है। तो पूछा जाता है कि वृषभ यानी कि एक तरीके से बैल का पूजा कहाँ पे होता है, तो वो मालवा संस्कृति में इसके बारे में जानकारी मिलती है। इसका कालक्रम के बारे में बताया जाता है कि उन्नीस सौ बीसी से लेकर चौदह सौ बीसी तक के अंदर ही इस संस्कृति के बारे में जानकारी मिलती है। हाँ, एक चीज़ आपको ये पता कर लेना है कि सबसे सर्वाधिक मृदभांड, हाँ मित्र, सर्वाधिक मृदभांड यानी कि मिट्टी के बर्तन कहाँ से प्राप्त होते हैं, तो सर्वाधिक मिट्टी के बर्तन इसी मालवा संस्कृति से प्राप्त होते हैं। हाँ, इसके दो मालवा संस्कृति से संबंधित दो स्थल और हैं, जैसे नावदा टोली और नारदी। नावदा टोली और नारदी याद कर लीजिएगा मित्र।
नावदा टोली और नारदी ये दोनों स्थल किसके संस्कृति के हैं? मालवा संस्कृति के हैं। किसके? मालवा संस्कृति के। जिस तरीके से यहाँ पे आपने एरण, त्रिपुरी, उज्जैनी ये कायथा संस्कृति के, उसी तरीके से नावदा और नारदी टेली जो हैं वो किसके हैं? वो मालवा संस्कृति के हैं। ये चीज़ आप ध्यान जरूर रखिएगा। और सर्वाधिक मृद भांड कहाँ पाया गया है? वो भी मालवा संस्कृति के हैं। ठीक है मित्र। और सर्वाधिक सबसे अमीर संस्कृति कौन थी? कायथा संस्कृति थी। ठीक, आगे हम देखते हैं मित्र, अगला जो संस्कृति आती है जारवे संस्कृति। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है मित्र, पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि सबसे नवीन संस्कृति कौन है, तो सबसे नवीन संस्कृतियों में जारवे संस्कृति सबसे नवीन संस्कृति है। किसकी संस्कृति नवीन है? ताम्र पाषाणकालीन युग के अंतर्गत आने वाली तमाम प्रकार संस्कृतियों में सबसे नवीन संस्कृति के रूप में जानी जाती है जारवे संस्कृति। जबकि सबसे प्राचीन संस्कृति के बारे में अगर पूछ दिया जाए तो आहड़ संस्कृति आएगी मित्र। हाँ, आहड़ संस्कृति आएगी। और सबसे नवीन संस्कृति कौन आएगी? जारवे संस्कृति आएगी। ठीक है मित्र, अब इसके बारे में देखते हैं कि जारवे संस्कृति पूछा जाता है, जारवे संस्कृति भारत के किस राज्य से बिलोंग करती है, तो ये पश्चिमी महाराष्ट्र में ये जारवे संस्कृति की खोज हुई है और इसको दो भागों में बांटकर अध्ययन करते हैं। एक इसका स्थल है अहमदनगर, ठीक है मित्र, और एक इसका है अहमदनगर, वही इतिहास में बहमनी साम्राज्य जिस समय दिल्ली सल्तनत काल था उस समय बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी, जो आगे चल के पांच भागों में विभाजित हो गई थी, जिसका एक भाग अहमदनगर था। तो उसी जगह से ये संस्कृति मिली हुई थी ताम्रपाषाणकालीन युगीन, ताम्रपाषाणकालीन युगी संस्कृति के रूप में मिला मिला था मित्र। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि अहमदनगर के अंतर्गत दो प्रकार के स्थल आते हैं और किसके अंतर? जारवे संस्कृति के अंतर्गत। जारवे संस्कृति का दो भाग हैं, एक अहमदनगर है मित्र और दूसरा जो है वो पुणे संस्कृति है। तो अहमदनगर के अंतर्गत जो आता है ये एक नेवासा आता है, एक दैमाबाद आता है। दैमाबाद से कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछ चुका है मित्र, ध्यान रखना। तो नेवासा ये यानी कि नेवासा में सबसे बड़ा घर, यानी कि ताम्रपाषाण संस्कृति काल में अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ी इमारत या सबसे बड़ा घर कहाँ मिला है तो नेवासा में। जैसे आपसे कभी पूछ दिया जाता है sindhughati सभ्यता के किस स्थल से सबसे बड़ा अन्नागार मिला है, तो आप क्या बात बताते हो? मोहनजोदड़ो। या सबसे बड़ा स्नानागार कहाँ मिला है, तो आप बताते हो मोहनजोदड़ो। उसी तरीके से यहाँ पे पूछ सकता है कि ताम्रपाषाण काल के युग में सबसे बड़ा घर किस संस्कृति से बिलोंग करता है या किस स्थल से, तो आपको बताना होगा वो जारवे संस्कृति से या तो फिर नेवासा से या फिर ताम्रपाषाण संस्कृति काल से अहमदनगर से। ये डिपेंड करता है कि क्वेश्चन कितना माइक्रो बना सकता है और कितना मैक्रो बना सकता है। ठीक है मित्र, ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। ठीक है, अगला देखते हैं पुणे। पुणे जारवे संस्कृति का दूसरा भाग है। इसके अंतर्गत मित्र तीन जो स्थल आते हैं इसको बस आप इतना याद कर लीजिएगा कि सोनगांव, चंदोली और इनाम गांव। कौन कौन से? सोनगांव, चंदोली और इनाम गांव, ये तीन स्थल आते हैं। किसके अंतर्गत? ये आते हैं आपके पूरे संस्कृति के अंतर्गत आते हैं। ठीक है मित्र। हाँ, जो मैंने बताया था कि अहमदनगर के अंतर्गत जो आते हैं वो दैमाबाद, यहाँ से बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछा गया मित्र। दैमाबाद, दैमाबाद किसका हिस्सा है? जारवे संस्कृति का हिस्सा है। यहाँ से क्या क्या मिले हैं? यहाँ पे पालतू जानवरों के रूप में कहा जाता है कि सांड मिले हुए हैं, हाथी के दांत मिले हुए हैं, तांबे के यहाँ पर रथ मिले हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो कृषि की जाती थी वो मटर, गेहूँ और जौ की भी कृषि के साक्ष्य कहाँ मिले हुए हैं? दैमाबाद में मित्र। तो ये भी एक तरीके से ये जान लीजिए, अगर इन संस्कृतियों में सबसे कहीं डेवलपमेंट संस्कृति देखने को मिलती है मित्र, तो वो दैमाबाद संस्कृति देखने को मिलती है। अब आप ये समझ रहे होंगे क्या इतनी संस्कृतियां हैं ताम्रपाषाण युगकालीन में? नहीं मित्र, ध्यान में रखना, ताम्रपाषाण कालीन युग युग में ये हम आपको चार महत्वपूर्ण संस्कृतियों के बारे में बताएं जहां से अक्सर आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। हाँ, इसके अलावा भारत में जो ताम्रपाषाण युग है ये पूरे भारत में फैला हुआ था। दक्षिण भारत में आप देखेंगे वहाँ कई प्रकार के स्थल हैं जहाँ पे ताम्रपाषाण युगीन संबंधित स्थल एवं साक्ष्य प्राप्त होते हैं। इसके अलावा मैंने आपको स्पेशली महाराष्ट्र और राजस्थान और एमपी के संदर्भ में संस्कृतियों को संस्कृतियों के बारे में बताया गया है। लेकिन यहाँ पर तीन, यहाँ पे देखिए मित्र, तीन स्थल यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी देख लीजिए। ये है अतरंजी खेड़ा। अतरंजी खेड़ा उत्तर प्रदेश के एटा जिले में है। किस में? एटा जिले में मित्र। अतरंजी खेड़ा ये तांबे के रूप में जाना जाता है। एक यहाँ पर देखिए गुंगेरिया, गुंगेरिया मित्र बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ बताया जाता है कि तांबे का भंडार बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर इस समय तांबे का भंडार बहुत ज़्यादा था। कौन सी संस्कृति? गुंगेरिया। पड़ता कहाँ है? एमपी राज्य में। कहाँ पड़ता है मित्र? एमपी राज्य में। इस समय गुंगेरिया में सबसे ज़्यादा जो पाया जाता था वो तांबे का भंडार पाया जाता था। आता किसके अंतर्गत था? तो आप मालवा संस्कृति के अंतर्गत आप इसको भी कह सकते हो। ठीक है, गुंगेरिया में तांबे का भंडार बहुत ज़्यादा पाया जाता था। एक है मित्र साईपेई, ये इटावा, यूपी के इटावा क्षेत्र में पड़ता है मित्र, यूपी के इटावा क्षेत्र में पड़ता है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। और ये किसके लिए जाना जाता था? यहाँ से सबसे ज़्यादा तांबे का उत्खनन होता था। किसका उत्खनन होता था? तांबे का सबसे ज़्यादा उत्खनन होता है। ठीक है मित्र, बार बार मैं तांबे का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि आप पढ़ ही रहे हो ताम्र पाषाण काल का युग। तो इटावा में एक साईपेई का क्षेत्र था जहाँ पर तांबे के सबसे ज़्यादा उत्खनन होता था। एमपी में गुंगेरिया है जहाँ पर तांबे का बहुत ज़्यादा भंडार होता था। अतरंजी खेड़ा ये कभी-कभी सुमेलित करने के लिए पूछ देता है, तो अतरंजी खेड़ा हमेशा याद करिएगा, ये यूपी क्षेत्र के एटा जिले में पड़ता है। ठीक है, ये यूपी स्पेशल में भी पूछ सकता है और समान रूप से जीएस का भी क्वेश्चन बना सकता है। इसके अलावा और भी दो तीन तथ्य मित्र, जैसे कभी-कभी पूछ सकता है कि ताम्र पाषाण काल युग में झोपड़ियाँ किस तरीके से बनाई जाती थी, तो हमेशा याद करना जो झोपड़ियाँ बनती थी वो आयताकार के रूप में बनती थी, जबकि जो मकान या जो बस्तियाँ, जो बस्तियाँ होती थी मित्र वो गोले आकार के रूप में होती थी। बस्तियाँ गोले आकार में और झोपड़ियाँ जो बनती थी वो आयता आकार में होती थी मित्र। तो मुझे लगता है कि इस चीज़ को आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि, कि अब इससे संबंधित क्या-क्या प्रश्न पूछ सकता है। तो फिर से एक बार आप सुन लीजिए, ठीक है मित्र। पहली चीज़, इन चार संस्कृतियों के अलावा और ढेर सारी संस्कृतियां हैं। हरियाणा राज्य में भी पाई जाती हैं, बिहार में भी पाई जाती हैं, पश्चिम बंगाल में भी पाई जाती हैं। स्पेशली जो प्रश्न पूछता है, देखिए बिहार में एक स्थल है जिसका नाम है चिरांद। ये मित्र पूछा जाता है चिरांद, ये पड़ता है बिहार के छपरा में, बिहार के छपरा जिले में भी पड़ता है चिरांद, जो बिहार में है। ये भी एक तरीके से ताम्र पाषाण काल का स्थल है, ताम्र प्रकार ताम्र पाषाण काल का स्थल है। ठीक है मित्र, तो ये चीज़ थोड़ा से आप अपने ध्यान में रखिएगा। और कभी-कभी पूछ देता है कि इन संस्कृतियों में कौन sindhughati सभ्यता कालीन संस्कृति से बिलोंग करती है, sindhughati सभ्यता के काल से बिलोंग करती है कौन सी संस्कृति, तो आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि यहाँ पर जारवे संस्कृति नहीं बिलोंग करती है। ठीक है मित्र, इसमें बिलोंग कौन करती है, तो कैथा संस्कृति, मालवा संस्कृति और आहड़ संस्कृति मुख्य रूप से बिलोंग करती है। एक इसके अलावा है रंगपुर संस्कृति, वो भी बिलोंग करती है, लेकिन चिनांद और इसके अलावा रंगपुर संस्कृति है जो पंजाब में है, रंगपुर तो बिलोंग करती है, लेकिन प्रभास और चिरांद जो ऐसी संस्कृति है जो sindhughati सभ्यता से बिलोंग नहीं करती। तो इस तरीके से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है मित्र, तो आप याद कर लीजिएगा कि ताम्रपाषाण काल का युग एक तरीके से sindhughati सभ्यता के समांतर का भी युग है, उसके बाद का भी युग है, और कुछ कहीं कहीं इतिहासकार ये भी कहते हैं कि ये sindhughati सभ्यता का पहले का युग है। हाँ मित्र, ये क्या था आहाड़ संस्कृति। आहाड़ संस्कृति के बारे में कुछ लोग बताते हैं कि ये sindhughati सभ्यता के पहले की संस्कृति है आहाड़, और कायथा और मालवा ये sindhughati सभ्यता के समांतर हैं। जारवे sindhughati सभ्यता के बाद आने वाली संस्कृति है। यही कारण है कि sindhughati सभ्यता को ताम्रपाषाण एवं कांस्य सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है मित्र, और एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर लोहे का प्रयोग नहीं होता था। यहाँ पर जो भी औजार का प्रयोग किया जाता था उसमें तांबा और पत्थर का उपयोग किया जाता था, लेकिन कहीं भी sindhughati सभ्यता में पत्थर का उपयोग नहीं किया गया है और ना ही लोहे का उपयोग किया गया है। ठीक है मित्र, तो मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आगे होंगी। यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है तो उस प्रश्न को आप ध्यान में रखिएगा। पहला चीज़ आपको ये याद करना है कि कौन-कौन सी संस्कृतियाँ हैं, इनका कालक्रम याद करना होगा। sindhughati सभ्यता के पहले और बाद, सबसे प्राचीन, सबसे बड़ा घर और तांबे का उत्खनन क्षेत्र, और जो अभी मैंने आपको दैमाबाद, नेवासा, ये सारी जो स्थल वगैरह बताए हैं, इस चीज़ को आप निश्चित रूप से याद कर लीजिएगा। और स्पेशली किस प्रांत के ज़िले में पड़ता है आप इसको भी याद कर लीजिएगा। ठीक है मित्र, तो इसी के साथ इस वीडियो का मैं समापन करता हूँ। नेक्स्ट टाइम फिर मैं एक पाषाण काल लेकर आऊँगा और उस पाषाण काल का नाम होगा महापाषाण काल। ठीक है मित्र, फिर जब सारे वीडियो बन जाएंगे सबको मैं समराइज करके आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूंगा कुछ मिनटों में। ठीक है, तो इसी के साथ जय भारत, जय हिंद।